तो प्रभुश्री रामजी की पिता का नामता दस्रत, दस्रत की पिता का नामता अज, अज की पिता का नामता नाभाग, नाभाग की पिता का नामता ययाती, ययाती की पिता का नामता नहुष, नहुष की पिता का नामता अंबरिशी, अंबरिशी की पिता का नामता प्रशुष्रुक के पिता का नाम था मरू, तो मरू के पिता का नाम था शिग्रक, शिग्रक के पिता का नाम था अग्निवर्ण, अग्निवर्ण के पिता का नाम था शुदर्शन, शुदर्शन के पिता का नाम था शंखन, शंखन के पिता का नाम था प्रवध, प्रवध के प्रथ्वी पर लेके आये जिसको भागीरत के पिता का नाम था कुकुस्त के पिता का नाम था रगु ये रगु वही राजा है जिनके नाम पर ये रगु कुल पड़ा क्योंकि ये बहुती पराक्रमी और तेजस वी राजा थी आज भी कहा जाता है कि रगु कुल रीत सदा चली आई प्राण जाए पर वचन न जाए तो राजा रगु की पिता का नाम था राजा असमंज, राजा असमंज की पिता का नाम था राजा सगर, राजा सगर की पिता का नाम था राजा असित, राजा असित की पिता का नाम था परन धान दुनेईटी बतै की न दुन्दुरी पतनां द्राजसका अंधन की ना मतंके नपनाुदड़ के नो राजा द्रीवा न Là average की नेकोटी आता प्रंद्वांघी नर्जा स स लार आ धान की कि नेकोट नेकोट राजा म पतितलृ-justin राजाक कश्यप के पिता का नाम था राजा मरीची जब पिता का नाम था ब्रह्मा जी इस हिसाप से में यहांtak थो प्रवु श्री राम घयकी 49 वी चहकICE सप्यार, चाहिए कि सनातनियों को मुगलों का इतिहास तो पता था और खुद का इतिहास नहीं पता था तो ज्यादा सी जब इस वीडियो को शेर कीजिए जैश्री राम